लोगाइज नमस्कार दोस्तों आज हम बात प्रेंगे अलवेरा के बारे में अलवेरा को घिर्ट कुमारी के नाम से भी जाना जाता है कम से कम जगाओं में वो छोटे से गमले में भी अलवेरा असानी से उगा जा सकते हैं इसमें कई संदर या तत्तों पाया जाते हैं जिसके कारण से इसका प्रयोग कई संदर या प्रोधानों में किया जाता है आईए जानते हैं अलवरा की इस्तेमाल के बारे में टिप्स नमर वान तौचा में निखार लाएगा अलवरा जूस तौचा में निखार यानि एलवरा का एक गिलास जूस रोजाना पीने से चिकनी, मुलायाएं, बेदाग और स्वास तौचा पाया जा सकते हैं एलवरा का जूस बड़ती उम्रक निसानों को भी कम करता है और तौचा के सल्स की मरमत करता है एलवरा जेल चलने और कटने भी लबतायक है, अगर आप एलवरा के जूस रोज एक गिलास पीते हैं तो आपका चेहरा बहुत सुन्दर और चिकना हो जाएगा टिप्स नमर टू, पाचन में सुधार, एक चमच एलवरा कबज को दूर करता है एलवरा ऐसे जूरी बैक्टिरिया इंडो यूस करता है जो कि आपकी पाचन क्रिया को मजबूत करता है जिससे कबज जैसी दिखते नहीं आती है अगर एक चमच रोच आप एलवरा जूस लेते हैं तो आपका कबज खतम हो जाएगा और आपका कबज खतम भी हो जाएगा और आपका पेट भी सही रहेगा टिप्स नमर ठोड अंडर आई सरकर या डार्क सरकर को खतम करता है अलवरा जेल में आखों के लिए जरूरी बिटामिल E, A, C और बिटामिल B12 है और कई आउस्तिक बिटामिल पाए जाते हैं इसके पोस्टिक जेल में मेगनिसियम, कैलसियम, जिंक और अमीनो एसिड जैसे खनीज पाए जाते हैं ये आपको लगाने और खाने से आपका डार्क सरकर बहुत ही जल्दिक से खतम हो जाएगा और आपका डार्क सरकर खतम हो जाएगा और आपका आँख यानि आँख बहुत अच्छे चमक जाएगा टिप्स नमर फाइव, ईलुवेरा जिल बालो के लिए लाब ज्यर्ण कर जाता हैं , बालो को घ्टने के इलाज के लिए यलुवेरा परकीन मिष्टेक teenager समय से प्रयोग किया जा रहा है , अलुवेरा में बालो के तिझाश बढ़ाने वाले इंजाइम सामील है , इलुवेरा में प्रोटेटोलिक्स एंजाइम पाए जाता है जो सीर की मिर्थ ताउचा कुश्काव को उनमुलन के लिए काम करता है आप अगर अलवेरा जेल लगाते हैं तो आपका डेंडराप खत्म हो जाएगा और आपका बालों के गिरना खत्म हो जाएगा और आपका बाल बहुत ही आएदा पहुंच आता है रिजल्ट देता है थैंक्स फर में वाचिंग दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें